ग्राम जाट चोकी मदिप्रदीश की सीमा के अंतिम छोर पर राजिस्तान सीमा से लगा हुआ है राजिस्तान में लंपी नामक खतरनाग दुमारी ने हजारों पशु को अपनी चपेट में ले लिया है एक और अब मदिप्रदीश में भी पशु में तेजी से रोग बढ़ता जा रहा है ग्राम जाट में भी इस रोग से गर्दीनों एक गाई की मत्यों चुकी है और साथ गोवश और इस रोग की चपेट में है रोग की रोगता खिली पशु चिकिसक डॉक्टर सुबानी खान ने लगातार दो दिनों तक ग्राम जाट में रूख कर रोग सिद्रस गोवश का अपचार किया एवाम ग्राम जाट की युवागो भक्तों जो रात दिन गोश सेवा में लगे हुए है के सयोग से गरगर जाकर पशु माली को को लंपे विमारी से बचाओ है तू ग्राम की पशु में टिका करेंड करवाया पशु चिकिसक चिकिसक डॉक्टर सुबानी खान गोश सेवक रिजवानी अंसारी ने दो दिनों तक गोव भक्तों के अतक प्रयाचू से ग्राम की लगबग 400 सदिक गायों का टिका करेंड किया एस दुरान पशु चिकिसक को का सयोग करने के लिए ग्राम की युवाओं का विशेश दल गोमाता की सेवा के लिए निस्वार भाव से लगा रहा जिसमें ग्राम पंचायट के उप सरपंच प्रतिनीधी वह युवा गोबगत पिंटु गुजर बालकिशन माली राहुल शर्मा युवा पत्कार सत्यनारेंड सुतार छीतर मल गुजर मुरली बेरागी सुरेश बाट अर्जुन चोहान राहुल माली राप्रसत खटिक सत्य नरेंडबाद बबलो रेगर रादिशाम धाकर देव प्रकाश प्रजापत आदी युवा गोबगत की टेम पूरी तरह गोवंश की सेवा के लिए लगे हुई है